कि तो स्टार्ट करते हैं इंडियन कॉंट्राक्ट एक्ट 1872 कि यह 25 अप्रेल 1872 को आया था कि इसका यह चैप्टर वन है और चैप्टर वन में हम से लेकर के सेक्षन नाइन तक पढ़िंगे तो सेक्षन यह कहता है कि इस एक्ट में भी कार्ड दी इंडियन कॉंट्राक्ट एक्ट 1872 मतलब इस एक्ट को इंडियन कॉंट्राक्ट एक्ट 1872 कहा जाएगा और यह जम्मू और कास्मीर को छोड़ करके सबी जगहों पर लागू होगा भारत में ठीक यह था सेक्शन वार अब सेक्शन टू पर आ जाई यह जो कि है इंटर्प्रेटेशन क्लाजिज इसमें डिफिनेशन दी गई है तो पहला डिफिनेशन है इसका मतलब सेक्ट का एप है जो है प्रपोजल क्या होता है तो प्रपोजल होता है विन अपर्सन सिग्निफाइज टू अदर और अनदर इस विलिगनेस माने इच्छा तु दू और अबस्त्रेइन माने न करना फ्रॉम दू इनिफिंग्वी टू अब्तेनि असेंट अदर तू शच एक्ट और अबस्त्रेंशन He is set to be a make-up proposal मतलब कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से मत कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से अपनी इच्छा को इस प्रकार रखता है कि वह उससे इस इच्छा के प्रती सहमती मिल जाए और इच्छा रहती है कुछ करने की या कुछ ना करने के रोकने की इसको प्रकोजल बोलते हैं इक्जामपल से समझते हैं जैसे ए बी ए को एक पिन बेचनी है बी को ठीक तो ए उस पिन को बी के सामने ऐसे रिप्रेजेंट करेगा कि बी राजी हो जाए वो पिन खरीदने को क्योंकि ए को वो पिन बेचनी है तो इसको प्रकोजल बोलेंगे ठीक अब इसको आफर भी बोलते हैं अब देखते हैं अगर यही प्रॉपोजल एकसेट कर लिया जाता है बी पे आगाए हम लोग टू के बी पे यही प्रॉपोजल यह ओफर एकसेट कर लिया जाता है तो यह प्रॉमिस बन जाता है एक्जामपल के तौर पे ए को बी को वही पिन बेचनी है बी ने पहले ओफर रखा या प्रॉपोजल रखा उसके बाद बी ने मान लिया कि हाँ मुझे यह पिन खरीदनी है मतलब उसके प्रॉपोजल को उसने स्युकार कर लिया तो यह प्रॉमिस बन गया अब देखो बी यही कहता है कि प्रॉमिस क्या होता है अब सी पे आ जाते हैं सेकंड के second का C ये कहता है कि जिसने promise को accept किया है वो promise ही होता है देखो जैसे यहाँ A ने B को pin बेचनी है ठीक अब A ने promise किया जब B राजी हो गया pin लेने को तो A ने कहा कि मैं आपको pin ये दे दूँगा मतलब A ने promise किया B से कि मैं ये pin आपको दे दूँगा तो यहाँ A जो होगा वो promise होगा मतलब promise करने वाला और जो B होगा यहाँ promise होगा मतलब promise को स्विकार करने वाला इसको वचन ग्रहिता भी बोलते हैं हिंदी में promise को अब देखते हैं और अगर इसी आप देखिए consideration for the promise क्या होता है ये second के D में बात करता है कंसिडरेशन अब दी promise क्या होता है मान लीजिए एने भी से promise किया देने को एप प्रामिसर हुआ उसने promise किया है तो भी उसको 10 रुपए देगा क्योंकि उपेन उसको अगर खरी देगा तो जिससे खरी देगा यानि ए से खरी देगा तो एक को कुछ रुपए देगा तो यह जो रुपए देगा दस रुपए यही consideration बोला जाएगा कि कंसिड्रेशन बिसिकली होता है किसी चीज के बदले में यह ने भी को पैन दी उसके बदले में यह को दस रुपए दिया यह consideration हो गया आप देगा यही बात करता है कि सेक्शन टू का डी अब सेक्शन टू के ए में आ जाते हैं कि एग्रिमेंट क्या होता है कि एग्रिमेंट हमने पढ़ा था कि जो ऑफर या प्रपोजर एक्सेप्ट हो जाता है तो वह प्रामिस बन जाता है और अगर यही प्रामिस इसी प्रामिस में कोई consideration जोड देते हैं लेकिन एक चीज़ यह ध्यान रखनी है consideration लाफुल होना चाहिए किसी भी प्रामिस में अगर consideration को जोड दिया जाता है तो वह एग्रिमेंट बन जाता है और किसी प्रामिस में अगर consideration नहीं जुड़ा है तो वह एग्रिमेंट नहीं हो सकता और अगर प्रामिस में lawful consideration को जोड देते हैं तो वह एग्रिमेंट बन जाता है यही section 2 का E कहता है अब section 2 का F है जिसको बोलते है reciprocal promise अब देखिए A ने B से कहा कि मैं आपको अपनी पिन दस रुपए में बेचूंगा अब B ने कहा ठीक है मैं लेने को तयार हूं इधर दो promise बनते हैं कैसे पहला promise तो यह है कि A को यह पेर B को देनी पड़ेगी यह promise करेगा कि मैं आपको यह पिन दूँगा और B क्या promise करेगा आप मुझे यह पेन देंगे तो मैं आपको दस रुपए दूँगा इधर A ने भी promise किया इधर B ने भी promise किया consideration A की तरफ से भी आया consideration B की तरफ से भी आया consideration के बदले में A की तरफ से consideration यह आया कि वो पेन देगा B को B की तरफ से consideration यह आया कि वो दस रुपए देगा तो इधर देखा जाए तो promise दोनों तरफ से हुए इसी को reciprocal promise बोलते हैं अब देखिए 2 के G में आ जाते हैं 2 के G कहता है कि An agreement not enforceable by law is set to be void कोई भी agreement अगर ओ लौर द्वारा enforceable नहीं है मतलब कोई भी agreement अगर विधी द्वारा लागू करने योग नहीं है तो ओ बॉइड होता है बॉइड बॉइड माने सून यह ठेक अब वही 2 के H पे आ जाईए section 2 का H यह कहता है कि कोई भी agreement हो अगर ओ इन्फोर्सिबल बाइ लौ है तो ओ कॉंट्रेक्ट होता है अगर इन्फोर्सिबल बाइ लौ है मतलब विधी द्वारा लागू करने योग है तो ओ कॉंट्रेक्ट होता है section अब आ जाईए 2 के आई पे यह कहता है अगरिमेंट विच इस इन्फोर्सिबल बाइ लौ अट दी ऑप्शन आफ वन और मूर देन पार्टीज बट नॉट अट दी ऑप्शन आफ अधर इस सेट अ वाइडिबल कॉंट्रेक्ट इसमें बता आई गया है कि वाइडिबल कॉंट्रेक्ट क्या होते है section 2 के आई में यह कहता है कि जैसे मान लिजिए कोई ऐसा एगरिमेंट हुआ है जो की enforceable by law तभी हो किसी एक के option पे होगा और एक के नहीं कोई ऐसा agreement है जो की enforceable by law होगा किसी एक के option से दूसरे से नहीं कहने का मतलब है contract agreement में दो पार्टीय हुई तो enforceable by law किसी एक पार्टी के option पे होगा दूसरे पार्टी पे नहीं कि इसी को बोलते हैं बॉइडेबल contract मतलब सून्य करने मतलब यह सून्य नहीं है लेकिन एक पार्टी है जो चाहेगी तो सून्य हो जाएगा और चाहेगी तो सून्य नहीं होगा मतलब apply होगा लेकिन इसमें क्यों एक पार्टी रहेगी अगर दोनों पार्टी कह देती हैं कि यह इंफोर्स तो यह था टू का आई अब टू का जे है ठीक जो यह कहता है a contract which is seizes to be enforceable बाइला बिकुम वाइड वेन इस सीजेस तू बी enforceable मतलब यह कह रहा है कोई भी ऐसा कॉंट कॉंट कोई भी ऐसा कॉंट्रैक्त जो की i.e.c to be enforceable बाइला इंफोर्स बाइला नहीं है या भविस में इंफोर्स बाइला नहीं रह जाता है कि सीज हो जाता है तो वी इंफोर्स बाइला वह बॉइड हो जाएगा कि यह सेक्शन टू का जे तो यह interpretation class थी